नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं गर्मियों में कम लागत में अच्छी आमदनी वाली तीन सब्जी खेती के बारे में आपको बताने वाला हूं। मार्च, अप्रैल या मई में आपको पच्चीस से तीस दिन के अंदर ये खेती आपको अच्छी आमदनी दे सकती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको खेती बाड़ी जानकारी आपको अच्छी लगती है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों पहला जो खेती का नाम है वो है धनिया की खेती। धनिया की खेती एक ऐसी खेती है जो ज़्यादा लागत नहीं आएगा और अच्छी खासी आपको कमाई करके देगी।
दोस्तों इस लिस्ट में जो पहला नाम है वह है dhaniya ki kheti. दोस्तों धनिया की खेती काफी ज्यादा आसान होती है और इसके साथ साथ इसमें लागत भी कम आती है। दोस्तों मैं धनिया के बारे में वैरायटी और उसके गुण के बारे में बताऊंगा, क्योंकि ज्यादा कुछ और बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। दोस्तों धनिया की कुछ वैरायटी का नाम मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें पहला नाम है वी एन आर की मुस्कान, नामधारी की सुरभि और पाहुजा। ये तीनों ही वैरायटी काफी अच्छा है, काफी किसान इसका यूज भी करते हैं। ये तीनों वैरायटी हाइब्रिड वैरायटी है, इनमें से तीनों ही अच्छा खासा उपयोग कर सकते हैं।
दोस्तों
ये हरे भरे और काफी सुगंधित वैरायटी वाला धनिया है। इनमें पत्तियां काफी चौड़ी और कल्ले काफी लंबे निकलते हैं, जिससे इसके आपको अच्छी वजन मिल सकती है। किसान भाइयों इस लिस्ट में दूसरा नाम है palak ki kheti. इसमें आपको देसी नहीं हाइब्रिड लेना है। किसान भाइयों अच्छी इसमें हरे पत्ते निकलते हैं और अच्छी खासी इसमें कल्ले निकलते हैं। आप इसमें ऑल ग्रीन एक वैरायटी आता है जो सुवर्णा का है और एक वैरायटी है उषा हरित। ये दो वैरायटी है और मार्केट में बहुत ही बिकता है, जिसकी कलर और क्वालिटी काफी अच्छा होता है, साथ ही इसमें टेस्ट में भी काफी अच्छा रहता है। ये सभी क्वालिटी हाइब्रिड वैरायटी है। तो किसान भाइयों इस लिस्ट में जो तीसरा नाम है वह है मूली की फसल। Garmi के दिनों में मूली की फसल इतनी महंगी होती है कि आप सोच भी नहीं सकते। अस्सी से सौ रुपए किलो तक चली जाती है, लेकिन मुश्किल से ये उगती है। आप इसे अपने हिसाब से जैसे चाहे उगा सकते हैं। किसान भाई मूली को जैसे चाहे आप उगाकर एक बार मार्केट में ले जाइए, फिर देखिएगा इतना आपको इसका रेट मिलता है। किसान भाइयों इसकी कुछ खास वैरायटियों की बात हम कर लेते हैं। दोस्तों मैं जितना भी वैरायटी आपको बता रहा हूँ वो काफी ज्यादा डिमांडिंग और काफी ज्यादा लोकप्रिय वैरायटी है, तो आप किसी भी वैरायटी को यूज कर सकते हैं और इसका रिजल्ट काफी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों मूली का वैरायटी है सिजेंटा की आइवरी वैरायटी। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगला वैरायटी है वह है पाहुजा की गरिमा और माहिको की माहिको बाईस है या माही बाईस। ये सभी हाइब्रिड वैरायटी है। तो किसान भाइयों यह है कुछ वैरायटी जो काफी अच्छा लगता है जब आप इसे उगाते हैं। तो दोस्तों किसान भाइयों ये तीनों फसल ही है। किसान भाइयों आप तीनों ही फसल को आप एक ही जगह पर कर सकते हैं और इसका प्रोसेस हम आगे की वीडियो में आपको बताएंगे। तो किसान भाइयों ये तीनों ही फसल गर्मी में काफी ज्यादा लोग उगाते हैं और अच्छा खासा आपको इनकम ये निकाल के देते हैं।